राजधानी रायपुर से बड़ी खबर आ रही है, जहां कृषि मंत्री रविन्द्र चौबे के केंद्र सरकार पर आरोप पर पूर्व कृषि मंत्री बृजमोहन अग्रवाल का पलटवार सामने आया है। उनका कहना है कि यह सरकार अनारकीय है और असत्य बोलने वाली सरकार है। बता दें कि उन्होंने कहा है कि यह सरकार पूरी तरह झूठ बोलने वाली, असत्य बोलने वाली सरकार है। विधानसभा में सरकार ने खुद जवाब दिया है कि बारदाने की व्यवस्था करना राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। जिन्होंने संविधान की शपथ ली है, ऐसे लोगों को असत्य बात नहीं बोलनी चाहिए। बारदाने की व्यवस्था इनको करनी थी, साल भर पहले क्यों नहीं की? बालोद की घटना जो हुई है, टोकन लेते समय सत्रह महिलाएं कुचल दी गई, तो क्या इस सरकार की ऐसे ही धान खरीदी की पॉलिसी है? पच्चीस सौ रुपए देकर उन्होंने अपनी पूरी जिम्मेदारी समझ ली, जबकि बिजली की सब्सिडी नहीं दे रहे हैं, खाद की सब्सिडी नहीं दे रहे हैं। इस सरकार में किसानों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है।
ये सरकार पूरी तरह असत्य बोलने वाली, झूठ बोलने वाली सरकार है। विधानसभा में सरकार ने जवाब दिया है कि बोरे की व्यवस्था करने की जिम्मेदारी राज्य सरकार की है और बार बार केंद्र सरकार पर डालना, तो जिन्होंने संविधान की शपथ ली है ऐसे लोगों को कम से कम असत्य बात नहीं कहना चाहिए, झूठ बात नहीं कहना चाहिए। बाहर जाने की व्यवस्था इनको करनी है, साल भर पहले से क्यों नहीं की? आज बालोद की जो घटना है टोकन लेने के लिए कि सत्रह महिलाएं कुचल दी गई, तो ये भूपेश बघेल जी की क्या ऐसे ही धान खरीदी की नीति है, ऐसी ही पॉलिसी है, क्या ऐसे ही लोग कुचले जाएंगे? पच्चीस सौ रुपए देकर उन्होंने अपनी इतिश्री समझ ली, बिजली के कनेक्शन नहीं दे रहे हैं, खाद की सब्सिडी नहीं दे रहे हैं, आ, किसानों को उनका शोषण कर रहे हैं। तो ये बहुत, ये सरकार जो है ये अनार्की सरकार है, ये सरकार में कहीं पर कोई व्यवस्था नहीं।